सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज की हमारी कक्षा है हिंदी और हमारी पुस्तक का नाम है रिमझिम। तो आइए हम रिमझिम से पहला पाठ पढ़ेंगे, मन के भोले भाले बादल। प्यारे बच्चों, जो हमारा पहला पाठ नंबर एक है, मन के भोले भाले बादल, ठीक है? तो इसके लेखक हैं श्री कल्पनाथ सिंह, ठीक है? तो कवि ने इस पाठ में बादलों का वर्णन किया है और बादलों को क्या कहा है? भोला भाला। तो आइए हम पहले कविता को पढ़ते हैं। झब्बर झब्बर बालों वाले, गुब्बारे से गालों वाले, लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, कुछ हाथी से सूंड उठाए, कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले, कुछ परियों से पंख लगाए। ठीक है? तो झब्बर झब्बर बालों वाले मतलब खूब घने घने बाल वाले बादल। ठीक है? गुब्बारे से गालों वाले, तो जैसे गुब्बारा होता है ना फूला हुआ, तो कुछ बादल ऐसे लगते हैं जैसे खूब फूले मोटे मोटे हों। ठीक है? लगे दौड़ने आसमान में झूम झूम कर काले बादल। तो जब आसमान में हवा चलती है तो बादल खूब दौड़ते हैं आसमान में, झूम झूम कर ऐसे लगते हैं खूब झूम रहे हों आसमान में। कुछ जोकर से तोंद फुलाए, और कुछ मानो ऐसे लगते हैं जैसे खूब तोंद फुलाए। तोंद का मतलब होता है पेट, ठीक है? जैसे जोकर की तोंद होती है ना मोटी, तो कुछ बादल ऐसे जोकरों की तोंद जैसे लगते हैं। कुछ हाथी से सूंड उठाए, और कुछ ऐसे लगते हैं जैसे हाथी की सूंड होती है। कुछ ऊँटों से कुबड़ वाले, और कुछ बादल ऐसे होते हैं जैसे ऊँट की कुबड़ होती है ऊँची। कुछ परियों से पंख लगाए, और कुछ ऐसे होते हैं जैसे परियाँ होती है ना सुंदर सुंदर उनके पंख होते हैं, तो कुछ बादल परियों के पंख जैसे सुंदर लगते हैं। आपस में टकराते रह रहे शेरों से मतवाले बादल, और आपस में टकराते रहते हैं। रह रहे का मतलब है रुक रुक कर आपस में टकराते रहते हैं। शेरों से मतवाले बादल, शेर होते हैं जैसे कॉन्फिडेंट कि यहाँ पे मेरा हक है, ठीक है, और वहाँ पे अपना हक जमा के रहता है और वहाँ पे चलता रहता है। कुछ तो लगते हैं तूफानी, कुछ रह रह करते शैतानी, कुछ अपने थैलों से चुपके झर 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 बरसाते पानी। और कुछ बादल ऐसे लगते हैं जैसे तूफान ला ले आएँगे अभी, ठीक है। कुछ रह रह करते शैतानी, और कुछ ऐसे रुक रुक के क्या करते हैं, शैतानियाँ करते हैं। कुछ अपने थैलों से चुपके झर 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 बरसाते पानी। तो कुछ ऐसे लगते हैं जैसे इन्होंने अपने थैलों में बारिश पानी भरा हो और थोड़ी थोड़ी देर में क्या कर रहे हो, बारिश कर रहे हैं, झरझर पानी को बरसा रहे हों। नहीं किसी की सुनते कुछ भी, ढोलक ढोल बजाते बादल, ठीक है। तो ये किसी की नहीं सुनते, हम इनको कितनी भी बार बोलते हैं, कितनी कुछ कितना कुछ बोलते हैं, लेकिन ये किसी की नहीं सुनते सुनते हैं। और जब टकराते हैं तो ऐसे लगते हैं जैसे ढोल बज रहे हों।
रह रह छत पर आ जाते, रह रह कर छत पर आ जाते, फिर चुपके ऊपर उड़ जाते। कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते, फिर भी लगते बहुत भले हैं मन के भोले भाले बादल। ठीक है, तो कभी कैसे लग, कभी ऐसा लगता है मानो छत के ऊपर आ गए हों, ठीक है, और फिर एकदम ऐसा लगता है कि चुपके से ऊपर उड़ गए। कभी कभी जिद्दी बन करके बाढ़ नदी नालों में लाते, और कभी कभी एकदम जिद्दी बन जाते हैं, ठीक है, जब खूब सारी बारिश करते हैं, ठीक है, तो बाढ़ आ जाती है नदियों में और नालों में खूब बाढ़ आ जाती है, ठीक है, तो एकदम जिद्दी बन जाते हैं कभी कभी। फिर भी लगते बहुत भले हैं, लेकिन फिर भी कैसे लगते हैं? बहुत भले लगते हैं। मन के भोले भाले बादल, और मन के कैसे लगते हैं? बहुत भोले भाले लगते हैं, ठीक है। शैतानियाँ तो करते हैं, लेकिन फिर भी कैसे लगते हैं? भोले भाले लगते हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, इस कविता को लिखा है श्री कल्पना सिंह ने, और कविता में बादलों का वर्णन किया है और बादलों की शैतानियों का वर्णन किया, लेकिन बादलों को फिर भी उन्होंने क्या कहा? मन के भोले भाले बादल। तो प्यारे बच्चों, पहले तो हम इस कविता को ध्यान से सुनेंगे और फिर इस कविता को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे।